हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल शेयर बाजार विद आयुष। और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे interarch building products IPO के फाइनल डे यानी आज का डे थ्री Subscription के बारे में। कितना टोटल सब्सक्राइब हो पाया ये इशू, इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, आज इशू क्लोज हो चुका है। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू थी, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आपको IPO का अलॉटमेंट मिल जाता है तो नौ सौ रुपये का आपको एक शेयर मिलता हुआ नजर आएगा। कुल मिलाकर सिक्सटीन शेयर आपको मिलेंगे सिंगल लॉट के अंदर। अब जिस भी कैटेगरी में आपने लगा उस हिसाब से आपको शेयर्स मिल जाएंगे। अभी सारी इन्फॉर्मेशन देखिए, हमने ऑलरेडी बात कर रखी तो ज़्यादा इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात, कितना दोस्तों टोटल मिलाकर आज इशू को रिस्पॉन्स मिला, सब्सक्रिप्शन मिला, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है कि कितना इशू सब्सक्राइब हो पाया। तो चलिए सीधे अब बात करते हैं सब्सक्रिप्शन पर। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं कल का सब्सक्रिप्शन दिखाता हूँ, दोनों टू डेज़ का कितना सब्सक्राइब हुआ था ये दो दिनों के अंदर। इसमें अगर आप सेकंड डे कल देखेंगे तो Q I B category one point four one time subscribe हुई, H N I category thirty one point five one time subscribe हुई, retail category seven point five nine time subscribe हुई, तो employ category twelve point eight six time subscribe हुई। कुल मिलाकर ये जो इशू है वो ten point nine six times हमको सब्सक्राइब होता हुआ दिखा। तो एक बात साफ दिखती है कि जो सब्सक्रिप्शन मिला था इस इशू को शुरुआत के आ, दो दिनों के अंदर, वो दिख रहा था कि डेफिनेटली कमाल का है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात किसकी थी? सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि क्यूआईबी का कितना पैसा निकल कर आएगा। जो दो दिनों में क्यूआईबी ने one point four one time subscribe किया था, आखिरी दिन क्यूआईबी कितना पैसा लगाएंगे इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात करनी थी। तो अब देखिए क्यूआईबी का कितना पैसा है, बात ध्यान रखिएगा, दो दिनों में ओनली one point four one time पैसा लगाया गया था। सो फ्रेंड्स, क्यूआईबी कैटेगरी बिल्कुल कमाल कर दिया, एक गुना लगाया था दो दिनों में, लेकिन आखिरी दिन ये बिल्कुल दो सौ गुना तक जाता हुआ दिखा। hundred ninety seven point two nine time exactly इतना पैसा जो है वो बेसिकली क्यूआईबी ने लगाया। कुल मिला के दोस्तों क्यूआईबी ने thirteen lakh twenty nine thousand five hundred and twenty six shares यहाँ पर क्यूआईबीज़ को दिए गए थे, लेकिन कुल मिलाकर एप्लीकेशन आई है twenty six crore twenty two lakh ninety eight thousand and sixteen shares के लिए। जी हाँ, तेरह लाख शेयर दिए गए थे, लेकिन छब्बीस करोड़ शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई है। कुल मिलाकर क्यूआईबीज़ ने इस इशू में twenty three thousand six hundred and six crore, जी हाँ, twenty three thousand six hundred and six crore rupees जो है वो बेसिकली लगा दिए। और दिखाता क्या है कि इशू को बहुत ही धमाकेदार रिस्पॉन्स जो है वो बेसिकली क्यूआईबी से मिला है। देखिए सिंपल सी बात है, इशू कितना बढ़िया कर पाता है वो आपको दिख जाता है ऑलरेडी, कितना पै, कितना पैसा निकल कर आया उस इशू के अंदर। और इस इशू के अंदर क्यूआईबी ने देखिए भरपूर पैसा लगाया है, हंड्रेड नाइन्टी सेवन टाइम्स, अपने आप में आप समझ सकते हैं कम नहीं बहुत ज़्यादा होता है। सोचा नहीं था उससे ज़्यादा क्यूआईबी ने भर दिया, तो ये अपने आप में देखिए एक फैंटास्टिक रिस्पॉन्स जो है वो मिला है फ्रॉम क्यूआईबी। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है एच एन आईज़ की, और एच एन आई कैटेगरी पीछे नहीं है। हंड्रेड थर्टी टाइम्स के आसपास दोस्तों एच एन आई ने इस इशू को भरा। कुल मिलाकर एच एन आईज ने ग्यारह हज़ार सात सौ चालीस करोड़ के आसपास लगाया, eleven thousand seven hundred and thirty nine crore के आसपास। इसमें अब बात करते हैं बिग एच एन आई से। तो देखिए बिग एच एन आई कैटेगरी करीबन हंड्रेड फोर्टी 8.31 टाइम सब्सक्राइब हुई। कुल मिलाकर बिग एच एन आई को six lakh sixty four thousand seven hundred sixty four shares दिए गए थे, लेकिन उसके सामने nine crore eighty five lakh ninety three thousand seven hundred and forty four shares के लिए हमको एप्लीकेशन रिसीव होती हुई दिखी। इसका मतलब क्या है कि कुल मिलाकर एच एन आईज ने इस इशू के अंदर eight thousand big H N Is ने स्पेसिफिकली eight thousand eight hundred seventy three crore rupees लगाए। अब क्वेश्चन यही हो सकता है आपका कि मैंने बिग एच एन आई में लगाया तो मेरा अलॉटमेंट आने की पॉसिबिलिटी क्या है। देखिए सिंपल सी बात है, जितना IPO सब्सक्राइब होता है बिग एच एन आई के अंदर उसको डिवाइड कर दीजिए किससे, 5 से, तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी कितनी पॉसिबिलिटी रहने वाली है। तो बिग एच एन आई में यहाँ पर 148.31 दिख रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ऑलमोस्ट 29, राइट, 29 मोटा मोटी हर 29 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट लगेगा किसके अंदर, बिग एच एन आई के अंदर, राइट। अलॉटमेंट मिलना बिग एच एन आई के अंदर भी अब बहुत टफ होता लगातार जा रहा है। मतलब जिस तरीके का रिस्पॉन्स मिल रहा है इशू को, उसके कारण कह सकते हैं जो बिग एच एन आई कैटेगरी है जिस तरीके से सब्सक्राइब हो रही है इसके कारण अलॉटमेंट मिलना अपने आप में आप देख सकते हैं मुश्किल है। सो बिग एच एन आई में 29 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट लगेगा। देन आती है दोस्तों स्मॉल एच एन आई कैटेगरी, जो करीबन 95.80 टाइम्स तक हमको सब्सक्राइब होती हुई दिखी, यानी जो स्मॉल एच एन आई कैटेगरी है वो भी कम सब्सक्राइब नहीं हुई है। Three lakh thirty two thousand shares offer किए गए थे, लेकिन 3 करोड़ 18 लाख शेयर्स के लिए हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिख गया। लेकिन कुल मिलाकर two thousand eight hundred sixty five crore जो है वो सिर्फ हमको स्मॉल एच एन आई से आता हुआ दिखा है। स्मॉल एच एन आई में अगर आपने लगाया तो सिंपल सी बात है, जितना सब्सक्राइब हुआ है उतने में से एक को मिलेगा। तो ये मान के चलिए देखिए हर 95 में से एक को अलॉटमेंट मिल जाएगा, इस तरीके की पॉसिबिलिटी रहेगी स्मॉल एच आई के अंदर। स्मॉल एच आई में अलॉटमेंट मिलना बहुत टफ रहता है। मैंने कल भी आपको ये बताया था कि अगर आप IPO में लगाने का सोच रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि मैं कौन सी कैटेगरी में लगाऊं, ऑब्वियस सी बात है अगर आपको ज़्यादा शेयर्स चाहिए तो आपको ज़्यादा जिसमें शेयर्स मिलते हैं उस कैटेगरी में लगाना पड़ेगा। लेकिन आपको सिर्फ अगर अलॉटमेंट चाहिए कि मुझे अलॉटमेंट मेरी पॉसिबिलिटी किस तरीके से इंक्रीज हो, तो सबसे बेस्ट कैटेगरी होती है दोस्तों रिटेल की। तो रिटेल कितना सब्सक्राइब हुई, रिटेल सब्सक्राइब होता है 19.26 टाइम्स। लेकिन अभी बताएंगे सब्सक्रिप्शन 19.26 टाइम्स तो दिखा है, लेकिन क्या इतने में से एक को मिलेगा? नहीं, हमको एप्लीकेशन वाइज सब्सक्रिप्शन निकालना पड़ता है, वो आपको बताऊंगा। रिटेल ने कुल मिलाकर दोस्तों इस इशू के अंदर 4032 करोड़ रुपीस लगाए, मतलब 23 लाख शेयर्स ऑफर किए गए थे और कुल मिलाकर 4 करोड़ 48 लाख शेयर्स के लिए हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिखा। अब देखिए टोटल मिलाकर जो रिटेल को एप्लीकेशन मिली है वो है 2414984। ये दोस्तों कुल मिलाकर रिटेल को एप्लीकेशन जो है वो बेसिकली मिली है। इसको मल्टीप्लाई कर देना है हमको 16 से। मैं क्यों 16 से कह रहा हूँ, बिकॉज ये बात ध्यान रखिएगा एक लॉट में 16 शेयर्स दिए गए। तो इसको फिर क्या करिएगा, two three two six six seven one यानी twenty three lakh twenty six thousand six hundred and seventy one से आपको दोस्तों इसको डिवाइड कर देना है, जो वैल्यू आएगी मल्टीप्लाई करने के बाद। तो उसके हिसाब से 16.60 बैठ रहा है। अब आप पूछेंगे कहाँ से मैं कर रहा हूँ, तो आपको बताता हूँ। लेकिन ये बात ध्यान रखिए, अगर आपने रिटेल में लगाया तो अभी ये पॉसिबिलिटी कि हर 16.60 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा, अकॉर्डिंग टू एप्लीकेशन वाइज मैं बात कर रहा हूँ। हमेशा बात ध्यान रखिएगा, रिटेल में 1 से 13 लॉट तक आप लगा सकते हैं, आपको पता है। अब 1 से जब 13 लॉट तक आप लगा सकते हैं तो होता क्या है, काफ़ी लोग देखिए 2 लॉट लगा देते हैं, काफ़ी लोग 5 लॉट लगा देते हैं, काफ़ी लोग 7, काफ़ी लोग 13 भी लगा देते हैं। लगता है कि देखिए ज़्यादा चांसेस रहेंगे हमारे अलॉटमेंट आने के, बट उनको नहीं पता है कि आप एक लगा या 13 लगाए, आपकी possibility of getting an allotment same है।
दूसरी बात, अगर आप दो लॉट लगा रहे हैं, तीन लॉट लगा रहे हैं, पाँच लगा रहे हैं, तेरह लगा रहे हैं, आपको अलॉटमेंट तो सिर्फ एक ही लॉट का मिलेगा रिटेल के अंदर। ये बात ध्यान रखिएगा, हमेशा रिटेल में अलॉटमेंट सिंगल लॉट के लिए होता है। तो फिर जैसे देखिए लॉट बढ़ जाते हैं तो उसका जो सब्सक्रिप्शन में फिगर है वो भी ऐड हो जाता है, right. Number of shares apply ज़्यादा हो जाता है, लेकिन आपको पता ही है वो शेयर्स तो मिलने नहीं वाले हैं, तो फिर उसको हम एप्लीकेशन में कन्वर्ट करके बात करते हैं। तो एप्लीकेशन वाइज यहाँ पर लिखा जाता है। बाकी एम्प्लॉय कैटेगरी 25.37 टाइम सब्सक्राइब हुआ। मुझे लगता है कि देखिए एम्प्लॉय में भी काफ़ी लोग ऐसे हैं जो एम्प्लॉय है नहीं, बट कंपनी के एम्प्लॉय कैटेगरी में लगा दिया ताकि उनको डिस्काउंट मिल जाए। ये बात ध्यान रखिएगा, मैं बार बार कह रहा था कि अगर आप एम्प्लॉय में लगाते हैं कोई बड़ी बात नहीं, सब्सक्रिप्शन बढ़ जाएगा और यहाँ पर आपने लगा दिया, आप सोच रहे हैं कि बाय चांस मुझे भी मिल जाए, इसका नहीं होने वाला है। ये बात ध्यान रखिएगा, रजिस्ट्रार के पास सबके पैन जो रहते हैं वो बेसिकली पता होता है कि हाँ ये ये एम्प्लॉय कैटेगरी है। और अगर एम्प्लॉय में अलॉटमेंट आपको फॉर एग्जांपल आपका डेटा शो भी हो गया, लेकिन उसमें अगर आप एम्प्लॉय नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली बिड रिजेक्ट, ये बात ध्यान रखिएगा। तो सिंपल सी बात है, कभी भी एम्प्लॉय में ना लगाए अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय नहीं हैं। कुल मिलाकर 56 करोड़ रुपीज़ जो है कंपनी के एम्प्लॉय कैटेगरी में लगाए, बट मुझे लगता है इसमें काफ़ी लोग होंगे जिन्होंने लगा दिया होगा, तो उनकी बिड ऑटोमेटिकली रिजेक्ट जो है वो बेसिकली हमको देखने को मिल जाएगी। टोटल मिलाकर दोस्तों जो इशू है वो 93.67 टाइम सब्सक्राइब हुआ, यानी कुल मिलाकर 39,434 करोड़ रुपीज़ के आसपास कंपनी को रिसीव हुए। बहुत तगड़ा रिस्पॉन्स मिला। अब देखिए जैसे यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हैं एप्लीकेशन यहाँ लिखी हुई है, तो मैंने इसको किससे मल्टीप्लाई कर दिया, 16 से, और जितने नंबर ऑफ शेयर्स दिए गए थे 23,26,671 उससे डिवाइड कर दिया। आप भी कर दीजिएगा, आपको पता चल जाएगा 16.60 समथिंग आपको कुछ वैल्यू आएगी। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करता हूँ अलॉटमेंट की, तो अलॉटमेंट कल आने वाला है, राइट। अलॉटमेंट के चांसेस तो पता चल गए, लेकिन अलॉटमेंट आएगा कब? अलॉटमेंट कल आएगा। एक सेपरेट वीडियो बना देंगे जिसमें हम बात करेंगे किस तरीके से आपको अलॉटमेंट चेक करना है। जिन लोगों ने फर्स्ट टाइम लगाया है उनको बता दूंगा मैं कि आपको किस तरीके से इस आईपीओ में अलॉटमेंट अपना चेक करना है। बाकी ग्रे मार्केट की अगर बात करें तो देखिए ग्रे मार्केट तो करीबन 39.44% पे चल रही है, मतलब अपने आप में ग्रे मार्केट में शानदार आपको तेज़ी देखने को मिल रही है और 40% का ऑलमोस्ट लिस्टिंग गेन एस्टिमेटेड बताया जा रहा है। तो लेट्स सी होता क्या है। बाकी इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर लगा तो यार लाइक कर देना प्लीज़, लाइक करने में कंजूसी ना करें। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करेगा एंड डेफिनेटली वीडियो शेयर करेगा अपने उन फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जिन्होंने इस आईपीओ में लगाया है, राइट। तो बताइएगा। बाकी आप लोग भी मुझे बताया कमेंट सेक्शन में कि आपने कितना एप्लीकेशन लगाया इस इशू के अंदर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ जैसे मैंने कहा वापस से लाइक कर देगा। Thank you friends watching this video.